कक्षा एक विशे हिंदी और आज हमारा विशे है हमारी वर्ण माला और वर्ण माला का आज हम भाग एक करेंगे और वर्ण माला दो प्रकार की होती है एक उसमें स्वर होता है और एक व्यंजन होता है आज की कक्षा में हम स्वर करेंगे जिसे हम मात्रा भी कहते हैं स्वर है अ, आ, इ, इ, उ, उ, और री से रिशी ए, ए, ओ, आउ, अंगा, अहा अब ये देखें, चित्र के माध्यम से मैं आपको बताऊंगी ये एक हमारी गुथी हुई, जो है माला की तरह होती है इसे हम इसी लिए वर्ण माला कहते हैं जैसे अ, आ, इ, इ, उ, उ, रिशी, ए, आ, आ, ओ, ओ, आ, अंगा, अहा अब हम इसे कैसे प्रयोग करते हैं इसको हम व्येंजन के साथ लगाते हैं तब ही स्वर का अपना एक स्वरूप आता है अब मैं एक बार आपको लिख कर बताती हूँ कि कैसे होती है आ, ऐसे लिखते हैं, आ, आ के बाद आ जो है यह मातरा रही तो होता है और यह है आ, ई, ई, उ, औ, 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 और री से, रिशी, ए, आ, अ, औ, औ, अउ, अंग, ये हमारे नाक से आवाज आती है और आहा, तो ये कितनी हो गए, गिंती करें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा ये तेरा होती है, री से रिशी जो है, उसको हम सी की तरह लिखते हैं तो इसको मिलाकर हमारी कितने हो गए स्वार, स्वार हमारे तेरा स्वार है और बिना वियंजन के स्वार का कोई महत्व नहीं है, क्योंकि इने हम मात्रा हैं इसके द्वारा जो है, हम वियंजन में मात्रा लगाते हैं, तभी जो है, इन स्वारों का प्रयोग होता है कल की कक्षा में आपको वेंजन सिखाऊंगी और फिर उसके बाद हम कैसे इसका प्रयोग करते हैं ये भी कल की कक्षा में बताऊंगे धन्य बाद